Chapter 21 differential equation exercise 21.7 question है हमारे पास, सॉल्व दी डिफरेंशियल इक्वेशन। तो देखो इस डिफरेंशियल इक्वेशन को कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 30 है d y by d x equal to one minus x plus y minus x y. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म लगाएंगे। वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म क्या होती है, हम x और y वाले अलग-अलग करेंगे। देखो मैं आपको करके बताता हूँ। सबसे पहले इन दोनों को एक ब्रैकेट में रख लो, वन माइनस एक्स को, इन दोनों में y कॉमन है तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, वन माइनस एक्स, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करो, इन दोनों में वन माइनस एक्स कॉमन आ जाएगा, तो वन माइनस एक्स दोनों में कॉमन आ गया, यहां बचेगा वन और यहां बचेगा y। अब हम क्या करते हैं, दोनों तरफ अब y और x वाले अलग-अलग करते हैं। देखो y वाला एक ये है, एक ये है, इनको अलग-अलग करते हैं। dy अपॉन इसको इसके नीचे ले आओ, फिर x वाले एक ये एक ये, तो पहले वन माइनस एक्स लिखो, फिर dx को आप इधर ले आओ, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट बोथ साइड, ये बनेगा dy upon one plus y integral one minus x d x. अब देखो ये है one upon, one upon x, one upon x की इंटीग्रेशन होती है लॉग एक्स, तो इसकी भी इंटीग्रेशन क्या हो जाएगी, लॉग वन प्लस वाई। फिर इसकी इंटीग्रेशन करो, ये बनेगा one into d x, d x की इंटीग्रेशन एक्स, ये बनेगा एक्स इंटू डी एक्स, ये बनेगा एक्स की पावर वन, तो इसकी हो जाएगी x two by two plus c. ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर। अब इसी तरह question number thirty five, uh, thirty one देखो, थर्टी वन देखो क्या दिया हुआ है, y square plus one d x minus x square plus one d y equal to zero. तो हम क्या करेंगे, इसमें भी वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म लगाएंगे, मतलब x वाले और y वाले एक तरफ करेंगे। तो सबसे पहला स्टेप क्या करो, इस पूरी टर्म, इस पूरी टर्म को उठा के इस तरफ लाओ, minus x square plus one d y, ये पूरी टर्म इस तरफ आ रही है, माइनस हो जाएगा उधर जाके, ये बनेगा, ये माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। अब क्या करो, y और x वाले एक तरफ करो, ये वाला y और ये वाला y है, इन दोनों को एक तरफ, dy अपॉन इसको इसके नीचे ले आओ, फिर ऐसे ही यहां भी dx के नीचे ये x स्क्वायर प्लस वन ले आओ, फिर क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट बोथ साइड, तो ये बनेगा, यहां पे ना वन अपॉन करके लिखता हूं, और यहाँ पे भी one upon x square plus one d x. अब देखो one upon y square plus one की इंटीग्रेशन होती है tan इनवर्स वाई और इसकी इंटीग्रेशन हो जाएगी tan inverse x plus c. Tan inverse x को इधर ले आओ तो ये आ जाएगा हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है हमारे पास d y plus x plus one into y plus one d x equal to zero. तो इस पे भी वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म लगाएंगे। क्या करो, ये पूरी टर्म उठा के ना इस तरफ ले आओ, तो यहां पे आएगा तो माइनस हो जाएगा। अब क्या करो, x वाले और y वाले एक तरफ करो, तो dy के नीचे ये y plus one ले आओ और ये बाकी यहां पे रहने दो, minus x plus one d x. अब क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट करो, इंटीग्रेट बोथ साइड, तो ये बनेगा d y upon y plus one, इसको ना अलग अलग इंटीग्रेशन दे दो, ये बनेगा x dx और ये माइनस इससे भी मल्टीप्लाई होगा, तो ये बनेगा minus one into d x d x. ये है one upon y plus one, one upon x की इंटीग्रेशन लॉग होती है, तो इसकी हो जाएगी लॉग वाई प्लस वन। इसकी देखो क्या होगी, एक्स स्क्वायर अपॉन टू और इसकी डी एक्स की एक्स प्लस सी। ये दोनों टर्म्स को उठा के इधर ले आओ, तो ये आ जाएगा हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर। अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री भी देखो, d y by d x दिया हुआ है one plus x square into one plus y square, तो इसमें भी वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म लगाते हैं। क्या करो, y और x को एक तरफ करो, तो dy ये y वाला है ये इधर ले आओ और dx को उधर ले जाओ, one plus x square d x. अब दोनों तरफ इंटीग्रेट करो, इंटीग्रेट बोथ साइड, ये बनेगा d y upon one plus y square integral one plus x square d x. देखो one upon one plus y square की इंटीग्रेशन होती है tan इनवर्स वाई, फिर ये बनेगा one into d x x और इसको एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन हो जाएगी एक्स थ्री बाई थ्री। अब क्या करो, x minus x cube by three को आप इस तरफ ले आओ, नहीं यहां तक ही ठीक है आंसर, लाओगे भी तो भी चलेगा, नहीं लाओगे तो भी चलेगा। तो ये हो गया हमारा थर्टी थ्री भी कंप्लीट।
Question number thirty four है हमारे पास, x minus one d y by d x equal to two x cube y. तो हम इसमें भी क्या करेंगे, x और y वाले एक तरफ करेंगे। सबसे पहले dy को यहां रखो, ये जो y है ना ये इसके नीचे ले आओ, ठीक है। फिर ये टू एक्स क्यूब लिखो यहां पे, अब x वाले एक तरफ कर रहे हैं, ये x minus one इधर ले आओ और dx को उधर ले जाओ। अब क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट बोथ साइड। ये बनेगा dy upon y, यहां पे टू बाहर निकाल लो, x cube upon x minus one d x, ठीक है। अब इसकी इंटीग्रेशन देखो कैसे करेंगे, ये वन बाय वाई है, ये हो जाएगा लॉग वाई, ठीक है, जिसको आप मॉड में भी रखोगे तो भी चलेगा, नहीं भी रखोगे कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब देखो क्या करेंगे, मेरी बात ध्यान से सुनना। इसकी इंटीग्रेशन करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है, अगर आपने डिवाइड वाला मेथड सीखा होगा ना तो डिवाइड वाले मेथड से कर सकते हो। डिवाइड वाला मेथड क्या होता है, अगर डिग्री न्यूमिनेटर की बड़ी हो तो आप डिवाइड कर सकते हो। अगर आपको डिवाइड वाला मेथड नहीं आता तो एक और मेथड है मेरे पास। देखो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे देखो x minus one है तो मैं यहाँ पे भी x minus one बनाऊंगा। कैसे, यहाँ पे माइनस वन ऐड और सब्ट्रैक्ट करके, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहां पर ना a cube minus b cube लगाएंगे। वन को मैं लिख सकता हूं वन का क्यूब लिख सकते हैं ना, तो देखो मैं यहां पे फॉर्मूला लिख देता हूं, a cube minus b cube, a cube minus b cube होता है a minus b, a square plus a b plus b square. ये फॉर्मूला यहां पे अप्लाई करो, ये बनेगा लॉग वाई टू, यहां पे यही फॉर्मूला यूज करो, ठीक है। ये आएगा a minus b x minus one, फिर a square x square a b, x into one x plus b square, b है वन का square, plus one upon x minus one, ठीक है। अगला स्टेप देखो क्या करो, इसको इसके नीचे रखो, इसको इसके नीचे। तो देखो कैसे, log y equal to two times इसको इसके नीचे, x minus one x square plus x plus one upon x minus one plus इसको इसके नीचे one upon x minus one. दोनों को इंटीग्रेशन अलग अलग दे दो। ये जो टू है ना, ये इससे भी मल्टीप्लाई होगा, इससे भी होगा, तो यहां भी टू आ जाएगा, ये और ये कैंसिल।
ये बनेगा log y two times, इसकी इंटीग्रेशन होगी x three upon three, इसकी होगी x square upon two और इसकी हो जाएगी टू एक्स, नहीं सॉरी एक्स, और ये वन बाई एक्स है, वन बाई एक्स की इंटीग्रेशन लॉग एक्स, तो ये बनेगा log x minus one plus c. ठीक है, अब अगला स्टेप क्या करना है, यहाँ तक चाहो तो यहाँ तक छोड़ोगे तो भी ठीक है, पेपर में कोई मार्क्स नहीं काट सकता, लेकिन अगर आंसर मैच करना है तो अब मेरी बात ना ध्यान से सुनना। पहले तो टू से मल्टीप्लाई करो इसको, ये टू से मल्टीप्लाई करके कट जाएगा, और ये टू से इसको मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा टू एक्स, फिर ये सेम लिख दो, इस पूरे को ना ब्रैकेट में बंद करो। अब ध्यान से सुनना, देखो मैं यहाँ पे ना एक फॉर्मूला लिख रहा हूँ, log a to the base b equal to c, log a to the base b equal to c, तो हम इसको पता है क्या लिख सकते हैं, a equal to be की पावर c। समझ आई मेरी बात? अगर आपके पास हो लॉग, ये लॉग की डेफिनेशन होती है, log a to the base b equal to c हो तो a को लिख सकते हैं b की पावर c। तो अब देखो इसकी ये a है, अब आप सोचो कि b यहाँ पे तो है ही नहीं, देखो अगर कुछ भी ना हो ना तो उसकी बेस e होती है, हमेशा याद रखना क्या होती है e। तो ये a, ये b और ये पूरा c, ये पूरा c, इसको ना सी वन रख लेते हैं, बेटर रहेगा। तो ये पूरा c है, तो मैं यहाँ पे देखो क्या लिख रहा हूँ, a, a है y equal to b की पावर c, ये पूरा b है, नहीं सॉरी b ये है, b है हमारा e और फिर c, c ये पूरा है, तो इसकी ये पूरी पावर लगा दो। ठीक है, यहाँ तक समझ आ गई। अब अगला स्टेप देखो क्या करो, इसको ब्रैकेट में बंद करो, इसको ब्रैकेट में बंद करो और इसको ब्रैकेट में बंद करो। अब हम ना पावर को तोड़ेंगे, जैसे आपने ये पढ़ा है ना two raise to power x plus one, तो इसको लिख सकते हैं ना two raise to power x into two raise to power y, when bases are same powers are added. तो वही सेम चीज यहाँ करो, इस, इसको मैं अलग से पावर दे रहा हूँ, two x cube upon three x square plus two x into, इसको अलग से पावर दे रहा हूँ e two log mod of x minus one, और इसको अलग से पावर दे रहा हूँ ई सी वन। ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया। अगर आप सब when bases are same powers added करोगे तो यही आएगा। अब अगला स्टेप देखो क्या करना है, इसको ना बाद में लिखते हैं, पहले ये लिखो ई सी वन, फिर ये लिखो ई। अब यहाँ पे देखो ये बन रहा है n log m, n log m होता है लॉग एम की पावर एन, ठीक है। तो ये बनेगा log mod of x minus one का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। और फिर इंटू करके ये लिख दो two by three x cube plus x square plus two x. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, एक फॉर्मूला और होता है, अगर आपके पास हो ई लॉग एक्स तो हम इसको एक्स भी लिख सकते हैं। ई, ई और लॉग कट के सिंपल एक्स आ जाता है, तो यहाँ पे यही करो ई सी वन, ई और लॉग, ई और लॉग कट जाएगा तो पीछे बचेगा mod of x minus one का होल स्क्वायर, और ये टर्म सेम लिख दो। बस एक स्टेप और करना है, इसके बाद खत्म हो जाएगा। ई सी वन ना ये कांस्टेंट है क्योंकि सी भी कांस्टेंट है, ई भी कांस्टेंट है। ई होता है 2.73, ई होता है 2.73। अगर 2.73 की पावर कांस्टेंट होगी तो वो कांस्टेंट होगा, तो मैं इसको सी लिख देता हूँ, ये बनेगा सी और ये सारा सेम लिख दो, ये भी सेम लिख दो। तो ये आ गया हमारा वेयर, यहाँ लिखना where, uh, c equal to e raise to power c one. तो ये आ गया, ये लिखा मैंने two by three x cube plus x square plus two x, ये आ गया हमारा required answer. Question number 35 है हमारे पास, d y by d x दिया हुआ है, e raise to power x plus y plus e raise to power minus x plus y. तो देखो क्या करेंगे, सबसे पहला स्टेप इनकी ना पावर्स को तोड़ते हैं, ये बनेगा e x into E Y. Next step क्या करो, इसकी भी पावर तोड़ो, e minus x into E Y, ठीक है। फिर क्या करो, दोनों में से ई वाई कॉमन निकालो, तो ब्रैकेट में रह जाएगा e x plus e raise to power minus x. अब लगाओ वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, वाई वाले एक तरफ करो और एक्स वाले एक तरफ करो। ये देखो मैंने यहाँ पे वाई वाले भी कर दिए और एक्स वाले भी एक तरफ कर दिए, ठीक है। क्या किया, ये ई वाई को इधर लाया और डी एक्स को इधर ले आया। अब इसको ना ऊपर ले जाओ, ये ऐसे बनेगा। अब इसको इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट बोथ साइड, तो ये आएगा e raise to power minus y d y, इसमें भी इंटीग्रेशन अलग अलग कर लो, e raise to power x d x, e raise to power minus x d x. अब इसकी इंटीग्रेशन देखो क्या होगी, e raise to power minus y की सेम और अपॉन में वाई का जो कोफिशिएंट है माइनस वन नीचे आ जाएगा। इसी तरह e raise to power x की integration e raise to power x, फिर e raise to power minus x की भी सेम और अपॉन में माइनस वन आ जाएगा प्लस सी। ये माइनस को ऊपर ले जाओ, Minus one e minus y और इस माइनस को भी ऊपर ले जाओ। अब इस ई माइनस एक्स को इधर लाओ, ये बनेगा e minus x minus e minus y equal to e raise to power x plus c. ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर 35 का आंसर। अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर 36 देखो, D y by D x दिया हुआ है cos square x minus sine square x into cos square y. तो इसमें भी एक्स और वाई वाले एक तरफ करेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज सुन लो, cos square x minus sine square x का फॉर्मूला होता है कॉस टू एक्स। क्या फॉर्मूला होता है? कॉस टू एक्स। तो ये फॉर्मूला अप्लाई कर दो, ये बनेगा d y by d x cos square x minus sine square x की जगह cos two x into cos square y. अब क्या करो, वाई वर, वाई वाले और एक्स वाले एक तरफ करो, तो डी वाई के नीचे ये कॉस स्क्वायर वाई ले आओ और डी एक्स को इधर ले आओ, ये बनेगा cos two x d x. अब क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट बोथ साइड। ये बनेगा one upon cos square y d y cos two x d x. अब देखो one by cos, one by cos x होता है सेक एक्स, तो ये बनेगा वन बाय कॉस वाई हो जाएगा sec square y d y. Cos two x की integration sine x, sine two x और अपॉन में एक्स का कोफिशिएंट टू लिख दो। अब लास्ट स्टेप करना है, सेक स्क्वायर वाई की इंटीग्रेशन होती है टैन वाई, तो बस ये आ गया आंसर हमारा, वन बाई टू को पहले लिख दो। ये हो गया हमारा थर्टी सिक्स भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का फर्स्ट पार्ट है x y square plus two x d x plus x square y plus two y d y equal to zero. तो देखो क्या करो, इस टर्म को ना इधर ही रहने दो और इस टर्म को उधर ले जाओ, ठीक है। लेकिन सबसे पहले इधर से y कॉमन निकालो, y कॉमन यहां बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस टू और ये वाला dy। फिर ये टर्म पूरी उस तरफ लाओ तो इधर आके माइनस हो जाएगी और इन दोनों में x कॉमन निकाल लो, ये बचेगा y square plus two d x. अब क्या करो, x और y वाले एक तरफ करो, तो y वाला एक ये दो और एक ये तीन, y d y upon y square plus two minus x d x ओ सॉरी, मैं इंटीग्रेशन का साइन क्यों लगा रहा हूँ, चलो इंटीग्रेशन भी कर दो साथ साथ में। ये x dx इधर आ गया और इसको इसके नीचे ले आओ, तो मैंने साथ में इंटीग्रेशन भी कर दी, साइन लगा दिया कि नहीं। अब y स्क्वायर प्लस टू की डिफरेंशिएशन होती है टू वाई, लेकिन यहाँ पे y है तो टू से ना मल्टीप्लाई और डिवाइड भी कर लो। इसी तरह सेम यहाँ पे भी, ठीक है। अब हम लेट कर लेते हैं, वाई स्क्वायर प्लस टू को t ले लेते हैं, तो इसकी डिफरेंशिएशन हो जाएगी टू वाई डी वाई। इसी तरह एक्स स्क्वायर प्लस टू को u ले लेते हैं, इसकी डिफरेंशिएशन हो जाएगी टू एक्स डी एक्स। अब ये बनेगा one by two, two y d y की वैल्यू देखो क्या, डी टी, और वाई स्क्वायर प्लस टू को लिया था टी। इसी तरह यहां भी टू एक्स डी एक्स की वैल्यू डी यू और इसको लिया था हमने यू, ये टू और ये टू काट दो। अब ये है one by t, one by t की इंटीग्रेशन होती है लॉग टी, और ये है one by u, one by u की इंटीग्रेशन होती है लॉग you plus, अब देखो सारे लॉग में आ गए ना, तो जब सारे लॉग में आ जाए तो लॉग, अब आंसर में ना इसने ए दिया हुआ है तो मैं लॉग ए लिख देता हूँ, आपको लगेगा फिर आंसर मैच नहीं हुआ, ठीक है। एक सेकेंड देख लेते हैं, हाँ ए ही दिया हुआ है। अब क्या करो, इसको इधर लाओ, log t plus log u equal to log a, ठीक है। अब आपने ये फॉर्मूला तो पढ़ा है, log m plus log n equal to log m n. ये ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे ए रखना था, सी भी रख सकते थे। मैंने आंसर देख लिया था पहले से, ए लिखा हुआ था, फिर आपने कहना था कि आपने आंसर गलत निकाला, इसलिए मैंने ए लिख दिया। तो ये फॉर्मूला बन जाएगा लॉग टी यू। अब लॉग लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो ये और ये cancel, T U equal to A, ठीक है। अब क्या करो, यहाँ पे टी और यू की वैल्यू डालने से पहले ना टी को यहाँ रखो, यू को इसके नीचे ले आओ। अब यहाँ पे टी और यू की वैल्यू डालो, देखो टी की वैल्यू आपके सामने है वाई स्क्वायर प्लस टू और यू की value u x square plus two. तो ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन के फर्स्ट पार्ट का आंसर। अब आ जाओ सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का, cosec x log y d y by d x equal to x square y square equal to zero. तो देखो क्या करेंगे, इसको इस तरफ ले आओ, इसमें भी एक्स और वाई वाले एक तरफ करेंगे। Cosec x log y d y by d x equal to minus x square y square. अब क्या करो, एक्स और वाई वाले एक तरफ करो, तो सबसे पहले लिखो log y d y और अपॉन, देखो हम क्या करेंगे, यहाँ पे y और x वाले एक तरफ करेंगे। देखो ये y है ना और ये y square है, इसको इधर ले आओ, ठीक है। मैंने क्या किया, log y dy और y square को एक तरफ कर दिया, मतलब मैंने y वाले एक तरफ कर दिए। अब x वाले एक तरफ करो, देखो x वाला एक ये है, एक ये है और एक ये है, तो यहाँ पे x square लिखो, ये dx को इधर लाओ और ये जो cosec x है इसको नीचे ले आओ, ठीक है। अब दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट बोथ साइड। इंटीग्रेशन करने से पहले ना इसको ना ऊपर ले आओ, ये ऊपर आएगा तो ये बनेगा y minus two d y, ठीक है। और cosec x, one by cosec x होता है sine x, one by cosec x होता है sin x, तो ये sin x dx हो जाएगा। अब क्या करो, इसको हम इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। कैसे, ओ, मैंने log y छोड़ दिया, सॉरी, ये log y यहां लिख देता हूं, ठीक है, दिख रहा है ना आपको, y minus two log y यहां लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे u into we लगाएंगे। तो u into we में हमने पहले ये देखना होता है कि आईलेट में पहले कौन आ रहा है, तो ये है अलजेब्रा और ये है लॉग, तो देखो लॉग पहले आ रहा है, अलजेब्रा बाद में आ रहा है। और इसी तरह यहाँ पे भी u into we लगेगा, पहले ये u लिख दो, ये v, ये अलजेब्रा, ये ट्रिग्नोमेट्री, तो पहले कौन आ रहा है, अलजेब्रा, और बाद में आ रहा है ट्रिग्नोमेट्री, तो फिर इसको u और इसको v, ठीक है। अब करो इंटीग्रेशन, u बाहर निकालना है, इंटीग्रेशन करनी है v की, फिर minus integral d by d y, आपको यही सेम लिख देना है, ठीक है। ये फॉर्मूला याद करने का तरीका होता है, अगर आपको फॉर्मूला आता है तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं आता तो एक तरीका ये भी होता है। इसी तरह यहाँ भी u बाहर निकालो, इंटीग्रेशन करो v की, फिर minus integration d by d x, यही सेम लिखना है, ठीक है आपको, minus x square sine x d x d x. अब y minus two की इंटीग्रेशन देखो क्या होती है, y minus two plus one upon minus two plus one, तो ये बनता है y minus one upon minus one, वो बनेगा माइनस वन बाय वाई। तो मैं इसको लिख रहा हूँ minus one by y log y. अब यहाँ पे आ जाओ, इसकी इंटीग्रेशन लॉग वाई की वन बाय वाई, और इसकी तो अभी हमने की माइनस वन बाय वाई और ये वाला डी वाई। फिर इसकी इंटीग्रेशन, अ, ये साइन एक्स की माइनस कॉस एक्स, तो ये प्लस हो जाएगा, ये देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन होगी two x sine x d x, ठीक है। अब आ जाओ अगला स्टेप। अगले स्टेप में देखो क्या करेंगे, हमारे पास जगह भी ज़्यादा बची नहीं है। Minus one by y, minus one by y, एक काम करो इन दोनों में ना माइनस कॉमन निकाल लो, ये माइनस नहीं कॉमन कैसे निकालेंगे, एक सेकेंड रुकना, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो minus one by y log y, अब ये बन रहा है one by y square, one by y square की integration minus one by y, तो ये माइनस फिर से ये आ जाएगा। इस टर्म को इस तरफ ले आओ, ठीक है। अब यहां पर ना मैं फिर से u इंटू we लगा रहा हूं, तो देखो क्या करेंगे, अब मैं डायरेक्ट लगाऊंगा, ठीक है, ये अलजेब्रा है, ये ट्रिग्नोमेट्री है, ये u ये v, तो मैं डायरेक्ट लगाऊंगा, तो u बाहर, इंटीग्रेशन v की, v है sin x, sin x की माइनस cos x, फिर डिफरेंशिएशन करनी होती है इसकी, इसकी डिफरेंशिएशन हो जाएगी 2, और इसकी दो बार इंटीग्रेशन करनी है, एक बार करोगे तो माइनस कॉस एक्स आएगा, फिर कॉस एक्स की करोगे तो साइन एक्स आएगा, मतलब ये बनेगा ये 2, एक सेकेंड रुकना, ये माइनस मैंने ये प्लस, ये माइनस था ना मैंने, अ, यहाँ पे तो माइनस था, हाँ तो ये माइनस आएगा, ठीक है, तो ये बनेगा, दो बार करनी है ना, साइन एक्स की हो जाएगी, एक सेकेंड ये प्लस था यार, हाँ अब ठीक है, साइन एक्स की दो बार करोगे तो माइनस आ जाएगी, माइनस साइन एक्स हो जाएगा प्लस सी। अब लास्ट स्टेप क्या करना है, यहाँ जगह नहीं है, थोड़ा एडजस्ट करने की कोशिश करना, इन दोनों में माइनस वन बाय वाई बाहर निकाल लो, या अगर नहीं भी निकालना माइनस वन बाय वाई तो सिर्फ माइनस वन निकालो और वाई का एलसीएम ले लो, ये माइनस बाहर चला गया, ब्रैकेट में बचेगा लॉग वाई प्लस वन, ठीक है, फिर ये minus x square cos x, और ये दोनों टर्म्स को उठा के इस तरफ लाओ, और दोनों में टू भी कॉमन है, ये निकाल लेना, दोनों उस तरफ आएंगे प्लस हो जाएगा, तो ये बनेगा x cos x plus sine x equal to c. अगर आपको दिख रहा है, हाँ अब देखो, तो ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर 37 कंप्लीट। में ना मैंने एक छोटी सी मिस्टेक कर दी हुई है। मिस्टेक पता क्या की है, यहाँ पे देखो जब साइन एक्स की इंटीग्रेशन हुई थी तो कॉस एक्स आना था, यहाँ ठीक करना, ये कॉस एक्स आना था, तो यहाँ पे साइन एक्स आएगा और यहाँ पे कॉस एक्स आएगा, बाकी सारा ठीक है। तो ये उधर यहाँ पे साइन एक्स करना और यहाँ कॉस एक्स करना, ठीक है। ये लास्ट के स्टेप ठीक कर लेना, थोड़े से गड़बड़ कर दी मैंने। और यहाँ पर जब साइन एक्स की करोगे तो माइनस आनी थी, ये माइनस हो जाना था, तो बाकी सारा ठीक है, ठीक है।
Question number 38 का फर्स्ट पार्ट है x y d y by d x equal to one plus x plus y plus x y. तो देखो क्या करेंगे, इसमें भी वेरिएबल सेपरेबल लगाएंगे, लेकिन पहले थोड़ा सा ना इसको सॉल्व करना पड़ेगा। इन दोनों को एक ब्रैकेट में रखो और इन दोनों में से ना y कॉमन निकालो, यहां बचेगा वन प्लस एक्स। अब क्या करो, वन प्लस एक्स दोनों में से कॉमन आ जाएगा और ब्रैकेट में बचेगा यहाँ पे वन और यहाँ बचेगा y। ठीक है, अब करो x और y वाले एक तरफ। देखो पहले y और dy को इधर रखो और ये जो वन प्लस वाई है यहाँ ले आओ। ठीक है, फिर यहाँ पे भी ऐसा करो, ये वन प्लस एक्स को इधर रहने दो, ये dx को उठा के इधर लाओ और फिर पीछे कौन बचा, ये x, ये x नीचे आ जाएगा। ठीक है, अगला स्टेप क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट बोथ साइड। तो ये बनेगा y upon one plus y d y, इसको अलग अलग कर लो, इसको इसके नीचे और इसको इसके नीचे रखोगे वन हो जाएगा। ठीक है, अब इसकी इंटीग्रेशन देखो कैसे करेंगे, यहां पे डिनोमिनेटर में वन प्लस वाई है तो ऊपर भी यही बनाते हैं। देखो मैं यहाँ पे वन ऐड कर रहा हूं और वन सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं। देखो मैंने यहाँ पे वन प्लस वाई बना दिया। ठीक है, अगला स्टेप क्या करो, इसको इसके नीचे one plus y upon one plus y करोगे वन हो जाएगा, और इसको इसके नीचे। बाकी सारा सेम लिख दिया। अब करो इसको इंटीग्रेट, ये बनेगा one d y, one d y की इंटीग्रेशन वाई, ये one by one plus y है, इसकी हो जाएगी लॉग वन बाय एक्स की फॉर्म में है, log one plus y, one by x की इंटीग्रेशन लॉग एक्स और वन डी एक्स की एक्स प्लस सी। ठीक है, अगला स्टेप क्या करो, ये टर्म उठा के ना इधर लाओ, y इक्वल टू सबसे पहले x लिखो, फिर लॉग मॉड ऑफ x लिखो, फिर ये लॉग को ना इधर लाओ, log one plus y plus c. अब लास्ट स्टेप एक और करना है, हमने ये फॉर्मूला पढ़ा है ना, log m plus log n, ये होता है लॉग एम एन, ये फॉर्मूला यहाँ पे लगा दो, तो ये बनेगा y इक्वल टू एक्स, ये m ये n, तो क्या फॉर्मूला होता है m n, log m plus log n, तो ये बनेगा m है हमारा x और n है हमारा वन प्लस वाई। तो ये आ गया हमारे थर्टी एट के फर्स्ट पार्ट का आंसर।
अब इसी तरह सेकंड पार्ट देखो, सेकंड पार्ट दिया हुआ है y into one minus x square d y by d x equal to x into one plus y square. तो यहाँ पर भी x और y वाले एक तरफ कर लो। तो देखो क्या करो, सबसे पहले ये y वाला, ये वाला और ये वाला, ये एक तरफ करो, पहले y dy लिखो, फिर वन प्लस वाई स्क्वायर को इधर ले आओ। इसी तरह यहाँ भी ये ये dx को इधर, ये बनेगा x dx और वन माइनस एक्स स्क्वायर को इसके नीचे। फिर क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, ये बनेगा y upon one plus y square d y और ये बनेगा x d x one minus x square. ठीक है, अब देखो वन इसकी इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, वन प्लस वाई स्क्वायर की डिफ्रेंशिएशन होती है टू वाई, तो मैं यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लेता हूँ। इसी तरह वन माइनस एक्स स्क्वायर की डिफ्रेंशिएशन होती है माइनस टू एक्स, तो माइनस टू से यहाँ मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लो, ये टू और ये टू काट दो। अब इसको टी ले लो, t is equal to one plus y square, ये बनेगा टू वाई डी वाई। इसी तरह अब वन माइनस एक्स स्क्वायर को यू ले लो, तो इसकी डिफ्रेंशिएशन आ जाएगी minus two x d x. अब ये वैल्यूज इसमें डालो, टू वाई डी वाई की वैल्यू डी टी और वन प्लस वाई स्क्वायर की वैल्यू टी। इसी तरह यहाँ भी minus two x d x की वैल्यू डी यू और वन माइनस एक्स स्क्वायर की वैल्यू यू, तो वन लगा दो यहाँ पे, वन बाई टी की इंटीग्रेशन लॉग टी, और ये माइनस भी था ना, आ, मैंने गलती पता है यहाँ क्या की है, आ, मैंने माइनस टू से मल्टीप्लाई और डिवाइड किया, लेकिन माइनस टू माइनस भी लगाना था, नहीं समझे मेरी बात। माइनस टू से मल्टीप्लाई डिवाइड किया था ना, तो माइनस यहाँ भी आना था ना, तो ये माइनस यहाँ ले लो, ये बनेगा लॉग टी और ये बनेगा वन बाई यू की हो जाएगी लॉग यू। अब सारे लॉग आ गए ना, तो यहाँ पे लिख दो प्लस लॉग सी। ठीक है, अब लास्ट स्टेप क्या करो, इस लॉग यू को इधर ले आओ, ये बनेगा log t plus log u equal to log c. तो मैंने लॉग एम एन का फॉर्मूला बताया था, ये बनेगा log m plus log n, वो हो जाएगा log t u, log log cancel, यहाँ पे टी की वैल्यू डालो, टी है वन प्लस वाई स्क्वायर और यू है वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट के सेकंड पार्ट का आंसर।
Question number thirty eight है हमारे पास, y e x y d x plus x plus e x y plus y square d y equal to में मैंने कुछ नहीं लिखा हुआ, एक सेकेंड रुकना, इनके बीच में ना ये इक्वल टू है और यहाँ पे दिया हुआ है y is not equal to zero. तो देखो कैसे करेंगे, थोड़ा सा ना क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है इसलिए ध्यान से समझना। पहले तो सेम लिख रहा हूँ, इस डी वाई को ना दोनों से मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा x e x y d y plus y square d y, ठीक है। अगला स्टेप क्या करो, आपको ये जो दिख रहे हैं ना, एक ये वाला और एक ये वाला डी वाई वाला, ये दोनों एक तरफ करो, ये और ये, क्यों? क्योंकि इन दोनों में ना ई एक्स वाई कॉमन आ जाएगा, ये दोनों एक तरफ करो, ई एक्स वाई कॉमन निकालने के लिए एक तरफ कर रहा हूं, ठीक है, equal to y square d y. अब अगला स्टेप क्या करो, दोनों में ई एक्स वाई कॉमन निकालो, यहां बचेगा y d x minus x d y, और अपॉन में ना ये वाला वाई स्क्वायर है ना, ये इसके नीचे ले आओ और यहां डी वाई लिख दो। अब आप मेरी बात ध्यान से सुनना, ठीक है। अब हम लेट करते हैं, let t is equal to e x y, ठीक है, दो इसकी डिफरेंशिएशन करो, ये बनेगा d t by d x, यहां e raise to power x y की सेम आ जाएगी। अब यहां पे लगेगा you by we, Y बाहर, इसकी डिफरेंशिएशन आएगी d x by d x, वो वन होता है मेरे को पता है, मैं ऐसे ही लिख रहा हूं, ठीक है। फिर माइनस, यहां पर कौन बाहर आएगा, अब एक्स बाहर आएगा, वाई की हो जाएगी d y by d x upon y square, ठीक है। अब एक चीज ध्यान से सुनना, इन दोनों में ना ये डी एक्स मैं बाहर निकाल रहा हूं, ये वाला d x, d t by d x, ये डी एक्स बाहर निकाल रहा हूं, ठीक है, ये बनेगा ई एक्स वाई, डी एक्स बाहर आ जाएगा, यहां बचेगा y d x minus x d y upon y square. ये डी एक्स और ये डी एक्स काट देता हूं। अब सुनो ध्यान से, और यहां पे ना इंटीग्रेट भी कर देना इसी स्टेप में। अब देखो इस पूरे की वैल्यू देखो क्या है, इस पूरे की value e x y y d x minus x d y y square, इस पूरे की वैल्यू है डी टी, और डी वाई की इंटीग्रेशन होगी वाई प्लस सी। अब यहाँ पे डी टी की इंटीग्रेशन करो, वो होगा टी, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन पढ़ा आपने। अब यहाँ पे टी की वैल्यू डाल दो, टी लिया था हमने e raise to power x y को, ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट के थर्ड पार्ट का आंसर। अब इसी तरह क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का फोर्थ पार्ट है, one plus y square tan inverse x d x plus two y one plus x square d y equal to zero. तो हम इसमें भी क्या करेंगे, एक्स और वाई वाले एक तरफ करेंगे, तो देखो कैसे, ये पूरी टर्म जो है ना, ये वाली, ये पूरी टर्म उठा के इस तरफ लाओ, ये बनेगा two y one plus x square d y equal to, ये पूरी टर्म उठा के इधर ला रहे हैं, one plus y square tan inverse x d x. अब क्या करते हैं, एक्स और वाई वाले एक तरफ करते हैं। देखो वाई वाला एक ये है, एक ये है और एक ये है, तो ये लिखो टू वाई, ये इसके नीचे ले आओ, वन प्लस वाई स्क्वायर और ये वाला डी वाई भी, ठीक है। फिर ये दोनों बचे, tan inverse x d x को यहाँ लिख दो और अपॉन में ये वाला वन प्लस एक्स स्क्वायर यहाँ ले आओ, ठीक है। अब अगला स्टेप क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट बोथ साइड, ये बनेगा two y one plus y square d y, ये सेम आ जाएगा tan inverse x upon one plus x square d x. अब इसकी इंटीग्रेशन देखो कैसे करेंगे, वन प्लस वाई स्क्वायर की डिफरेंशिएशन होती है टू वाई, तो इसको टी ले लो, ये बनेगा d t is equal to two y d y. अब इसकी tan इनवर्स एक्स की डिफरेंशिएशन होती है one upon one plus x square, तो हम इसको भी टी ले लेते हैं, ये बन जाएगा one upon one plus x square d x, ठीक है। अब इसकी इंटीग्रेशन करो, सबसे पहले देखो टू वाई डी वाई की वैल्यू क्या है, डी टी, और वन प्लस वाई स्क्वायर की value t minus tan inverse x, tan inverse x को हमने लिया था, यहाँ पे टी नहीं रखो यू रखो, कुछ डिफरेंस रखते हैं दोनों में, यू लिया था, और d x upon one plus x square की वैल्यू डी यू। अब देखो वन बाई टी की इंटीग्रेशन लॉग टी, और ये यू की पावर वन है, इसकी इंटीग्रेशन हो जाएगी u two by two plus c, ठीक है। अगला स्टेप क्या करो, इस यू स्क्वायर बाई टू को इधर लाओ, ये बनेगा u square by two plus c. अब वैल्यू डालने से पहले यहाँ पे यू स्क्वायर बाई टू को पहले लिख दो और इसको बाद में। अब क्या करते हैं, यहाँ पर u और t की वैल्यू डालते हैं। देखो u की वैल्यू देखो कहाँ पे है, u है हमारा tan इनवर्स x, तो ये बनेगा tan इनवर्स x का whole square upon two plus log, यहां देखो t की वैल्यू देखो कहाँ पे है, t है वन प्लस वाई स्क्वायर, ये t की वैल्यू इक्वल टू सी। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट कंप्लीट।